आज का हमारा पहला टूल है hy.page देखिए hy.page में जैसे ही आप sign up करेंगे सबसे पहले आपको यह welcome message आएगा और आपको अगना industry चूज़ करना है कि आप कौन सी industry है आपका काम है यहाँ पर जो options से हुआ है e-commerce, cryptocurrency, digital marketing, SaaS, music, digital product, blogging, travel, other तो मैं यहाँ पर blogging चूज़ कर लेता हूँ और submit and proceed पर click करता हूँ देखिए यहाँ पर आप इसके बाद एक project चूज़ कर सकते हूँ consider each project के different website और brand every project is connected to its own domain और sub-domain तो इसके मैं click करता हूँ देखिए choose a username for this project लेटर से number कोई space या special character आप नहीं दे सकते है तो यह बस हम test के लिए दे देते हैं test 7 next something point wrong दिखा रहा है तो मैं फिर से home page के चला जाता हूँ देखिए username यह वाला जो project है यह कैसे आ गया है इसे ही हम select कर लेते है तो देखिए यह वाला जो project जो अबने आप create हो गया था यह अब यहाँ पर देख सकते हो हम यहाँ पर links आड कर सकते हैं उसके बाद design चेंज कर सकते हैं settings है और analytics है तो यहाँ पर है main link अगर आप product यह members इसे sell करना चाते हो तो आपको regular link यह पर social media का link ही add कर सकते हो तो यह बिल्कुल अच्छी बात नहीं है क्योंकि हमने इससे पहले ही कुछ ऐसे टूल देखे है जिसमें प्री में वे आप साड़े टाइप के link add कर सकते हो उसके बाद है contact option यहाँ पर आप अपने email और phone number add कर सकते हो यहाँ पर देखिए जो orders है products है अगर हम products पर चलेंगे तो simple product coupon code category लेकिन यह सारे pro features के साथ ही आपको मिल सकता है क्योंकि यहाँ पर हमने देख लिया यह सारे paid features के साथ आता है अब अगर products sell करना जाते हो members भी same है उसके बाद है people और settings देखिए people यहाँ पर हमने select किया है तो आप नया team member add कर सकते हो और उसके बाद settings है तो settings में जाके आप अपने domain या sub domain add कर सकते हूं यह default username है और home page है इसके बाद है payment gateway integration यह देखिए stripe और paypal का payment integration है email integration जो है वो mail team, dream, mailer light, convert kit, get response यह साथ है उसके बाद facebook google का tracking code आप add कर सकते हो या फिर jpr का waybook integrate कर सकते हो इसके बाद है financial and shipping और default email हम फिर से dash पे चलते है तो यह revenue order new people यह सब दिखा रहा है यहाँ पर हमने link का page दिखाता है इसके बाद हम design के page के चलके एक बाद देख लेते हैं देखिए यहाँ से आप color change कर सकते हो यहाँ पर सारे type के color जो headline का color है text का color, background, link box, link box का border का color, button का color, link का color यह सारे आप change कर सकते हो background, email आप change कर सकते हो text या font और email या info capture box आप add कर सकते हो यहाँ पर colors है उसके बाद है settings यह हम leap कर देते है तो settings में देखिए फिरसे आप यहाँ पर domain add कर सकते हो facebook, google का analytics id add कर सकते हो आप अपना terms of service, privacy policy यह सारे यहाँ पर add कर सकते हो और last है analytics देखिए यह zero page view और zero link links यहाँ पर अभी दिखा रहा है तो hy.page भी और एक bio link tool है जिसे आप use कर सकते हो लेकिन इसमें भी काती सारे features paid plan के साथ ही मिलता है और खास कर कि यह उनके लिए काम आता है जो digital product sell करते हैं तो चलेंगे आज के दूसरे tool पर जो है link.bio इससे पहले हम लोगोंने bio.link यूस किया था और इस बार हम link.bio यूस करेंगे तो सबसे पहले जैसे ही आप sign up करेंगे आपको यहाँ पर यह option मिलेगा अपना username चूस करने का और यह url भी आप change कर सकते हूँ जैसे link.bio है इसके लिए link.at या link.ki आप चूस कर सकते हो तो चलिए मैं इससे link.at चूस कर देता हूँ और मैंने अपना नाम दे दिया है इसके बाद मैं continue पे click करता हूँ तो देखिए choose your style यहाँ पर जो फीन option आ गया है फ्री इसमें भी आपको unlimited links मिलेंगे music video आप embed कर सकते हो कोई extra cost नहीं यह बिल्गुल फ्री है उसके बाद जो mini plan है वो 0.99 dollar per month से शुरू होता है या फिर आप बस one time 9 dollar pay करके भी इस plan को ले सकते हूँ तो यह भी आपकी 800 रुपए होंगे उसके लिए आप यह mini plan ले सकते हो और आपको यह one time payment करना है या फिर 25 dollar का one time payment करके आप यह unique plan ले सकते हो आप difference इन सब में देख सकते हो तो मैं अभी इसे feed में choose कर लेता हूँ देखें लिंक your link.bio page to your main social or website यहाँ पर इंस्टा, tiktok, social website आप चूज कर सकते हो या फिर मैं इसे skip कर देता हूँ क्योंकि मैं बस इसे दिखाने के लिए कर रहा हूँ कौन सा layout अब चाहते हो image grid या फिर लिस्ट चलिए image grid सेलेक करके देखते है यहाँ पर दिखा रहा है upgrade to mini और unique to seta grid तो image grids हम नहीं ले सकते है free plan में list चूज करके देखते हैं बिल्कुल list हमें free में मिल गया है मैंने भी email भी confirm नहीं किया था तो live जाने के लिए आप अपना email confirm कर लेना यह मेरा link है यहां से आप इसे edit कर सकते हूँ या फिर copy कर सकते हो create या tab to add new कर सकते हो यहाँ पर आप link पर मैं अगर click करूँगा तो इसमें मैं title दे सकते हूँ link का उसके बाद url डाल सकता हूँ image दे सकता हूँ या फिर schedule कर सकता हूँ नेक्स जो है swap product फिर से यह एक upgrade का notification दिखा रहा है यह भी आपको paid plan के साथ ही मिलेगा और music and podcast यह भी साय और music and podcast यह देखिए select music service आप चूज कर सकते हूँ यहाँ से amazon music, apple music, bandcamp, beatstar, mixcloud, soundcloud, soundcloud, spotify या title इन्हें आप चूज करके set कर सकते हूँ यहाँ पे एक settings का button है देखिए schedule overlay, visibility overlay और visible hidden link यह साड़े on है आप इन्हें चाहो तो change कर सकते हूँ यह लिंक का page इसके बाद है style का option हम style पे क्लिक करेंगे देखिए आप से आप layout आपने पहले ही दे on hunan यहाँ डिलीड कर सकते हूँ अपना picture इआट कर सकते हूँ पिर कभूक ऐड कर सकते हूँ और इससे यह ជसे हम delete कर सकते है नहीं बिल्कुल नहीं कर सकते हैं इसके लिए भी आपको pate plan लेना होगा इसके बाद है colors अब यह सारे colors आपको मिलेंगे और कलर से अगर आपको चाहिए तो फिर से आपको paid plan लेना होगा इसके बाद font set blocks को आप move कर सकते हो जैसा हमने पीछले वीडियो में भी देखा था next job सुने हो browser ये भी एक row feature है और है wallpaper ये भी row feature है इसमें भी बहुत सारे फीचर आपको pro plan के साथ ही मिल सकता है हम चलते हैं stats पे ये भी प्रोब feature है और जो end का swap है इसमें आप देखिए आप digital product sell कर सकते हो आपको उसके उपर 5% fee देना होगा excluding tribe copies तो illegal content या idle content आप नहीं use कर सकते हो और आपको बाखी जारे terms यहाँ पर देखने को मिल जाएगा लेकिन ये feature भी paid plan के साथ ही आपको मिल सकता है तो इसमें भी बहुत सारे feature से है लेकिन paid plan के साथ फिर भी अच्छी बात यह है कि आप बस एक बार 25 डॉलर पे करके इनका paid plan ले सकते हो तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में कुछ और tools के साथ